नमस्कार, मैं अनुश्री श्रीवास्तवा स्वागत करती हूं आप सभी का voice Of techno में। मैं लाई हूं 2021 की कुछ मनोरंजक खबरें, तो आइए शुरू करते हैं। भारत की हरनाज संधू बनी मिस यूनिवर्स। जी हाँ, भारत की हरनाज संधू मिस यूनिवर्स बन गई हैं। पिछली मिस यूनिवर्स आंद्रिया मेजा ने हरनाज को पहनाया क्राउन। हरनाज संधू सत्तरवीं मिस यूनिवर्स बनी हैं। हरनाज संधू तीसरी भारतीय मिस यूनिवर्स बनी हैं। इससे पहले साल 2000 में लारा दत्ता ने मिस यूनिवर्स का खिताब जीता था। सुष्मिता सेन उन्नीस सौ चौरानवे में ये खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला थी। वर्ल्ड के सबसे बड़े बॉय बैंड बीटीएस के सभी मेंबर्स ने किया इंस्टाग्राम पर अपना पदार्पण। 5 दिसंबर दोपहर 2 बजे के करीब डेब्यू के 8 साल बाद बीटीएस के सभी सातों मेंबर्स ने अपने पर्सनल अकाउंट से किया इंस्टाग्राम को ज्वाइन। अकाउंट बनते ही एक घंटे में 1 मिलियन फॉलोअर पार करने का रिकॉर्ड बनाया, जिसमें किम तेअंग ने 40 मिनट में 1 मिलियन फॉलोअर पार किए, साथ ही 5 मिनट में 1 मिलियन लाइक पार करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया। इरफान खान को मिला बेस्ट एक्टर और तापसी पन्नू को मिला बेस्ट एक्ट्रेस का खिताब। छाछठवें फिल्म फेयर अवार्ड का आयोजन मुंबई में हुआ। इस अवार्ड सेरेमनी में 2020 में रिलीज़ हुई फिल्मों को सम्मानित किया गया, जिसमें इरफान खान को उनके फिल्म अंग्रेज़ी मीडियम के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला। वहीं दूसरी ओर तापसी पन्नू को उनके फिल्म थप्पड़ के लिए बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला। भारत की ओर से ऑस्कर अवार्ड के लिए मलयाली फिल्म ने मार ली बाजी। तिरानवे ऑस्कर अवार्ड अगले साल होने जा रहा है, जिसकी नॉमिनेशन की प्रक्रिया अभी से शुरू हो चुकी है। इस अवार्ड सेरेमनी की नॉमिनेशन की इच्छा तो हर किसी को होती है, इसीलिए इस साल कई बेहतरीन भारतीय फिल्म इस नॉमिनेशन की रेस में थी, लेकिन मौका मिला तो मलयाली सिनेमा के फिल्म जल्लीकट्टू को। जहां वर्ष 2021 अब समाप्त होने को आया है, वहीं इस साल हमने कई मशहूर सितारों को हमेशा के लिए अलविदा कह दिया। अभिनेता सिद्धार्थ शुक्ला की मौत हार्ट अटैक से हो गई। वहीं दूसरी ओर बॉलीवुड के ट्रेजेडी किंग के नाम से मशहूर दिलीप कुमार जी की लगातार तबीयत खराब होने से मौत हो गई। कोरोना महामारी ने हमसे कई सारे मशहूर सितारों को हमेशा के लिए छीन लिया। शूटर दादी के नाम से मशहूर निशानेबाज चंद्रो तोमर का निधन हो गया। इनके अलावा कई और सितारों को हमने इस साल खोया, जिसे हम, आप और ये दुनिया हमेशा के लिए याद रखेगी। ऐसे ही तमाम जानकारियों के लिए देखते रहिए voice Of techno. चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, video को लाइक शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।